So hello guys, it's me Ayush और मैं तुम सभी का welcome करता हूँ चैनल के एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। और आज के वीडियो में हम लोग एक्सप्लेनेशन करने वाले हैं 1899 सीरीज के एपिसोड नंबर 7 का। So now without wasting any more time, let's get on to the explanation. Episode 7 Maura और डैनियल को दिखा के स्टार्ट होता है। वो दोनों बेड पे होते हैं जहाँ पे वो दोनों एक दूसरे को कभी ना छोड़ने की बातें कर रहे होते हैं। फिर ये लोग रियलिटी, सिमुलेशन और एग्जिस्टेंस वगैरह के बारे में बातचीत करने लगते हैं। डैनियल मौरा से बोलता है कि तुम मुझे बताती हो कि ह्यूमन ब्रेन सारे लोगों को याद रखता है, जितने लोगों से हम लोग अपने लाइफ स्पैन में मिलते हैं वो सारे लोग हमारे दिमाग के अंदर, हमारी मेमोरीज़ के अंदर जिंदा रहते हैं। तो क्या एक समय ऐसा भी आएगा जब मैं तुम्हारी मेमोरीज़ के अंदर जिंदा रहूँ? मौरा हाँ में जवाब देती है। इसके बाद मौरा रूम से चली जाती है एंड मौरा के जाने के थोड़ी देर बाद ही वहाँ पे सायरन्स बजने लगते हैं जो कि किसी सिस्टम शटडाउन की इमरजेंसी अनाउंसमेंट कर रहे होते हैं। डैनियल जब बाहर आके देखता है तब उसे पता चलता है कि मौरा कहीं गायब हो चुकी है और उसके कपड़े वहीं जमीन पे पड़े हुए हैं। इसके बाद डैनियल की आंख खुल जाती है। जागने पर डैनियल को मालूम पड़ता है कि वो अभी भी उसी कमरे में है जिस कमरे में मौरा ने उसे बंद किया था, यानी कि रूम नंबर 1011। फिर डैनियल बाहर खड़ी मौरा को समझाने की कोशिश करता है कि प्लीज मौरा मुझे यहाँ से बाहर निकालो, शटडाउन चालू हो चुका है, मुझे मेरा डिवाइस वापस चाहिए। बट मौरा उसकी किसी भी बात पर ध्यान नहीं देती एंड वहां से चली जाती है। मौरा वापस अपने रूम में आती है और उसे देखने को मिलता है कि आसपास पूरा तूफान टाइप का आया हुआ है। सीन शिफ्ट होके वापस डैनियल के ऊपर आता है जहां मौरा के जाने के बाद वो भी अपने बाहर निकलने के रास्ते ढूंढ रहा होता है। तभी वो एक खिड़की के पास आता है और वहां का पैनल खोल के शिप के वायरिंग सिस्टम के अंदर चला जाता है। इस वायरिंग सिस्टम को पार करते हुए डैनियल सारे पैसेंजर्स की मेमोरीज से होते हुए गुजरता है, यानी कि ये जो मेमोरीज है, मतलब ये जो टनल्स हैं, वो एक्चुअल में एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड हैं। Is this a foreshadowing of something? I think yes. Scene shift होके बाकी पैसेंजर्स की तरफ जाता है जो कि इसी तूफान की वजह से बहुत ज्यादा डरे हुए हैं। फिर ये सब आपस में बातचीत करते हैं और डिसाइड करते हैं कि भैया इन लोगों से नहीं चल पाएगी शिप, इन लोगों को जाके कैप्टन आइक को ढूंढना होगा, साथ ही साथ इंजन रूम में जाके वहां के लोगों को आगाह करना होगा कि भैया एल लग चुके। तो रेमिरो और केलेमेंस इंजन रूम में जाते हैं वहां के सारे लोगों को आगाह करने के लिए, वार्न करने के लिए, और मिस विल्सन को छोड़ के बाकी सारे लोग मौरा और कैप्टन आइक को ढूंढने चले जाते हैं। इसके बाद हम मिस विल्सन को देखते हैं जिनकी हालत उस ब्लैक मटीरियल को छूने के बाद से बहुत ही ज्यादा खराब हो चुकी है, तो इसीलिए वो वहीं पर रुक के मौरा का वेट करती हैं। कुछ देर बाद मौरा वहां आ जाती है, बट अनफॉर्चुनेटली मौरा ने आज से पहले अपनी जिंदगी में इस टाइप का इन्फेक्शन पहले कभी नहीं देखा है, जिसकी वजह से मौरा मिस विल्सन की मदद नहीं कर सकती। सीन शिफ्ट होता है, हम देखते हैं सेबेस्टियन वापस टेलीपोर्ट होकर शिप के ऊपर आ चुका है और अलमारी में से एक टैबलेट निकालने के बाद उसे उस मिस्टीरियस बच्चे की भी लोकेशन पता चल जाती है जो कि है मौरा की मेमोरीज की वो कबर। यस, तुम लोगों ने सही सुना, ये बच्चा एक्चुअल में मौरा की मेमोरीज के अंदर वो जो कबर देखने को हमें मिली थी उसके अंदर छुपा हुआ है। इसके बाद सीन शिफ्ट होके आइबन की तरफ आता है, जो कि सबको ये बता रही होती है कि एक्चुअल में ये तूफान भगवान ने भेजा है, भगवान हम लोगों को सज़ा दे रहे हैं और हम लोगों को इस तूफान में डूब के मर जाना चाहिए। जिस पे टोव जवाब देती है कि नहीं, ऊपर वाला हम लोगों को नहीं मारना चाह रहा है, हम लोगों को एक दूसरे की मदद करनी होगी, हम दोनों को, हम सबको अपनी जान बचानी होगी। बट तब भी टोव की मदर नहीं मानती, तो टोव उन्हें वहीं छोड़ देती है एंड टोव के फादर को टोव की मदर आइबन के साथ ना चाहते हुए भी रुकना पड़ता। सीन शिफ्ट होकर इंजन रूम में चला जाता है, जहां पर फ्रांज, ओलेक और जेरोम स्टिल इंजन में कोयला डाल रहे होते हैं। तभी वहां पे टोव आ जाती है, जो कि सबको बताती है कि बाहर बहुत ज़्यादा तूफान आया हुआ है और शायद हमारी शिप के अंदर जल्दी ही पानी आने लगेगा। जिसे सुन के फ्रांज टोव को अपने साथ लेके शिप के सारे दरवाजे और विंडो वगैरह फ्रांज और टोव साथ मिलके भरने लगते हैं। फ्रांज ओलेक को कैबिन के अंदर जाने को बोलता है, जहां से वो शिप को चलाए, और ओलेक लिंगी के साथ मिलकर शिप को कंट्रोल करने की कोशिश करने लगता है और फ्रेंड्स बचे कुछ लोगों को इंजन के अंदर स्टिल कोयला डालते रहने को बोलता है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर मौरा की तरफ जाता है, जहां पे वो डैनियल के रूम 1013 के अंदर जाती है। यहाँ पर इसे खुद की फोटोग्राफ भी मिलती है एंड इसके बाद मौरा डैनियल के बेड के अंदर की टनल के अंदर घुस के डैनियल की मेमोरीज के अंदर चली जाती है। रूम के अंदर पहुंचने के बाद मौरा को अपने पास्ट के थोड़े बहुत फ्लैशबैक आने लगते हैं एंड रूम में पड़ी फोटोज को देख के मौरा को थोड़ा बहुत बिलीव होने लगता है कि शायद डैनियल सही बोल रहा था, शायद एक्चुअल में वो मेरा पति है और वो जो मिस्टीरियस बच्चा है वो एक्चुअल में डैनियल और मौरा का खुद का बच्चा है। दूसरी तरफ डैनियल टनल से होते होते वापस मौरा की मेमोरीज में आ जाता है और जब वो उस कबर को खोलता है तब हमें मालूम चलता है कि उस कबर के नीचे, उस कबर के अंदर एक्चुअल में एक पूरा का पूरा रूम है जिसके अंदर डैनियल और मौरा का वही मिस्टीरियस बच्चा है। डैनियल बच्चे को बताता है कि जल्दी ही सब कुछ बंद होने वाला है और सिस्टम के बंद होते ही सब कुछ वापस से रीस्टार्ट हो जाएगा, लूप वापस से रीस्टार्ट हो जाएगा। डैनियल उस बच्चे को बताता है कि डैनियल के इतने ज़्यादा कोशिश करने के बावजूद अभी तक मौरा की मेमोरीज वापस नहीं आई है और अब डैनियल किसी भी तरीके से कुछ ना कुछ करके मौरा को इस फेक रियलिटी से, इस फेक सिमुलेशन से बाहर निकाल के रहेगा और जब तक डैनियल ये कर नहीं देता तब तक इस बच्चे को यहीं छुप के रहना होगा ताकि हेनरी सिंगलटन इसे ना ढूंढ ले। डैनियल जाने लगता है तो बच्चा ये वेडिंग रिंग उसे थमा देता है और बोलता है कि इस बार मौरा की याददाश्त वापस जरूर आएगी। डैनियल मौरा को ढूंढते हुए अपनी मेमोरीज में पहुंच जाता है, जहां पर वो मौरा को देखता है जो कि कंफ्यूज्ड होकर उन्हीं फोटोज को देख रही होती है। डैनियल मौरा के पास आके बैठता है, उसे बताता है कि वो सच बोल रहा है, ये एक्चुअल में उन्हीं का बेटा है, वो दोनों मैरिड है और इस बच्चे का नाम एलियट है। मौरा बोलती है कि अगर तुम एक्चुअल में मेरे हस्बैंड हो, अगर ये एक्चुअल में मेरा बेटा है, तो क्या मेरी मेमोरीज इतनी ज़्यादा खराब हो चुकी हैं कि मुझे कोई इमोशन ही नहीं फील हो रहा है तुम दोनों को देख के। डैनियल उसे याद दिलाने के लिए उसे किस तक कर देता है, बट तब भी मौरा को कुछ सही से नहीं याद आता, सब कुछ ब्लरी रहता है, थोड़ा थोड़ा टूटा फूटा याद आता रहता है। डैनियल मौरा को बताता है कि वो लोग एक सिमुलेशन के अंदर फंसे हुए हैं और सिमुलेशन से बाहर निकलने के लिए मौरा को जागने की जरूरत है, और अगर सिस्टम शटडाउन होने से पहले मौरा नहीं जागी तो ये लूप फिर से रीस्टार्ट हो जाएगा। तभी फिर से सायरन्स बजने लगते हैं, जिसकी वजह से मौरा और डैनियल डैनियल की मेमोरीज से बाहर निकल के शिप पे आते हैं। डैनियल बताता है कि शटडाउन को रोकने का एक सीक्रेट कोड भी है जिसे सिर्फ मौरा ही जानती है, और याददाश्त जाने से पहले जरूर मौरा ने ये सीक्रेट कोड कहीं ना कहीं तो छुपाया होगा, किसी ना किसी जगह या फिर किसी ऑब्जेक्ट के अंदर तो छुपाया होगा। और ये सुनने के बाद मौरा का ध्यान तुरंत उसके नेकलेस पे जाता है जिसके अंदर एक चाबी होती है। अगर ये दोनों समय रहते इस शटडाउन को नहीं रोक पाए तो ये सिमुलेशन भी बाकी सिमुलेशंस की तरह आर्कआउट सिमुलेशन में शिफ्ट हो जाएगी, जहां पर डैनियल ने अपने कैप्टन आइक को भेजा है। और यहाँ पर हमें यह भी मालूम चलता है कि ये जो शिप्स का कबाड़ खाना है ये एक्चुअल में यहाँ की हर एक शिप एक्चुअल में एक फेल्ड सिमुलेशन को रिप्रेजेंट करती है। डैनियल बताता है कि वो इससे पहले और कई सारे सिमुलेशंस जी चुका है और हर सिमुलेशन शटडाउन होने से पहले 8 दिन तक चलता है। सीन शिफ्ट होकर लिंगी की तरफ चला जाता है, जहां पर वो अपनी मां का पीछा करते करते तूफान में आ जाती है और लिंगी को बचाने के चक्कर में अपना बेचारा ओलेक मर जाता है। एंजल मलबे के नीचे दबके मर जाता है। लूसियन अपने दौरों की वजह से मर जाता है, मतलब कि लूसियन को दौरे आते हैं जिसकी वजह से लूसियन मर जाता है। फिर सीन शिफ्ट होकर टोव के माता और पिता की तरफ जाता है, आइबन और एंकर की तरफ, जहां पर आइबन पानी के अंदर डूब कर अपने गॉड को खुश करना चाह रही है और आइबन का पति एंकर अपनी बीवी को छोड़ना नहीं चाहता तो वो अपनी बीवी के साथ ही मर जाता है। सीन शिफ्ट होकर फ्रेंड्स और टोव की तरफ जाता है, जहां पर टोव को बचाने के लिए फ्रेंड्स अपने आप को सेक्रीफाइस कर देता है। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर सेबेस्टियन की तरफ जाता है, जहां पर वो मौरा की मेमोरीज के अंदर आके उसके बच्चे एलियट को किडनैप करके हेनरी सिंगलटन के पास ले आता। हेनरी अपने ऑफिस में बैठ के कैरबरोस के सारे ह्यूमंस को मरते हुए देख रहा था और डिसअपॉइंट हो रहा था कि ये ह्यूमंस हर सिमुलेशन में अपने इमोशन के चक्कर में अपनी जान गंवाते हैं, कभी लॉजिकली सोचते ही नहीं है। फिर हेनरी अनाउंसमेंट करके मौरा और डैनियल को बताते हैं कि उनका बेटा एलियट उनके पास है, अगर अपने बेटे की सलामती चाहते हो तो चाबी लेके डायरेक्ट मेरे पास आ जाओ। और यहाँ पर हमें यह मालूम चलता है कि एक्चुअल में मौरा ने वो सीक्रेट कोड, वो कोड जिससे इस शटडाउन को रोका जा सकता है, वो कोड मौरा ने उसी ब्लैक पिरामिड के अंदर छुपा रखा है। बट उस ब्लैक पिरामिड को खोलने के लिए उन्हें मौरा के नेकलेस की इस चाबी की आवश्यकता है। शटडाउन खत्म होते ही हम देखते हैं कि मौरा और डैनियल की शिप कैरबरोस भी एक बवंडर से होते हुए एयरक्राउड एरिया में आ जाती है। एयरक्राउड एरिया पहुंचने के बाद हमारे सारे मेन कैरेक्टर्स बाहर आते हैं, शिप के ऊपर आते हैं और देखते हैं कि कैप्टन आइक और प्रोमेथियस शिप पहले से यहाँ पर मौजूद है। एंड इसी के साथ एपिसोड 7 ऑफ 1899 खत्म हो जाता है। So guys, next episode series का लास्ट एपिसोड होने वाला है, जिसके अंदर सीरीज की सारी मिस्ट्रीज का खुलासा होगा, आपको आपके सारे सवालों का जवाब मिलेगा। सो अगर उस एपिसोड को तुम लोगों को मिस नहीं करना है तो प्लीज़ इस चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर दो। मैं मिलूंगा तुम लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।